यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है अस्यवा दिन प्रलोभन को कैसे रोकें The Sirens तीन रहस्य मैस्त्रियां थी जो की Homer's Odyssey के अनुसार एक द्वीप पर रहती थी जब कभी एक जहाज वहां से गुजरता था वे उची चटानों पर खड़ी होकर गीत गाती थी उनके मधुर गीत नाविकों को नजदीक आने पर मजबूर कर देते थे और आखिरकार उनका जहाज चटान से टकरा कर डूब जाता था ओडेसी साइरन का गीत सुना चाहते थे लेकिन खत्रे को अच्छी तरह से जानते थे उन्होंने अपने मनुश्यों को आदेश दिया कि जैसे ही वे द्वीब के पास पहुँचते हैं वैसे ही उन्हें जहाज के मस्तूल से बान दिया जाए और उनके कानों को मोम से बंद कर दें जब ओडेसी ने साइरन की आवाद सुनी तब उन्होंने उसे खोलने के लिए कहा लेकिन उनके सहकर्मियों ने उन्हें और भी जोर से बान दिया केवल तब ही उन्हें खोला गया जब खत्रा टल चुका था यह कहानी उस शक्तिशालिक हिचाओं के बारे में बताती है जो हम सभी महसूस करते हैं जब हम उस चुनाव को करने का खत्रा मोल लेते हैं जो की बुरी है और विनाशकारी भी कुछ भी जीवन में बिना प्रलोभन के नहीं है प्रलोभन पाप नहीं है इश्यू पाप रहित थे फिर भी उन्हें प्रलोभन का सामना करना पड़ा इबरानियों 4 का 15 नितिवचन 7 का 21 से 27 तक धोका देने का प्रलोभन यह लेखांच शारीविक संबंद के प्रलोभन की ताकत और खत्रे का वर्नन करता है नमबर एक चिकनी चुपडी बातों से सावधान रहें सावधान रहें, आप क्या सुनते हैं और आप क्या पढ़ते हैं ऐसी बातें कहकर उसने उसको अपनी प्रबल माया में फसा लिया और अपनी चिकनी चुपडी बातों से उसको अपने वश में कर लिया नमबर दो, मुर्खता के काम ना करें विचार और शब्दकार्य की और ले जाते हैं, वह तुरंत उसके पीछे हो लिया और नहीं जानता था कि उसमें उसके प्राण जाएंगे नमबर तीन, भटकाने वाले विचार को नियंतरित करें, अक्सर प्रलोभन की शुरुवात हमारे हृदय से होती है, तेरा मन ऐसिस्त्री व्यविचारिनी के मार्ग की और न फिरे, इस चेतावनी पर ध्यान दे, सुनो मेरे इन वचनों को गंभीरता से लो, मूर्ख की तरह मत घूमो, उसके आस पडोस में भी मत जाओ, नीतिवचन साथ का चौवीस और पच्चीस, उसका घर अधोलोक का मार्ग है, वह मृत्यू के घर में पहुचाता है, प्रभू, मेरी अगवाई कीजिए कि मैं परिक्षा में न पड़ू, बल्कि मुझे हर एक बुराई से मेरे हरदय की रक्षा कीजिए, और भले और बुरे का ज्यान दीजिए, और मेरे कदमों का मार्ग दर्शन कीजिए, नयानियम, लुका 3 का 23 से 4 के 13 तक, प्रलोभन पर नियंत्रन, परमेशर आपके जीवन में प्रलोभन को आने देते हैं, जब आप इन परिक्षाओं से परमेशर ने इसे होने दिया, वह आत्मा के द्वारा जंगल में ले जाया गया, बप्तित्समा के समय पवित्रात्मा के शक्तिशाली अनुभव के बाद यह परिक्षा होई, यह घटना करम सामान्य है, यही कारण है कि हम आलफा में लोगों को चिताते हैं कि हो सकता है कि इशु ने जिन प्रलोभनों का सामना किया, अक्सर वही प्रलोभन हैं जिनका हम सामना करते हैं, यह सभी प्रलोभन नियंत्रन के इर्द गिर्द गूमते हैं, हमारी भूक पर नियंत्रन, हमारे अभिप्राय पर नियंत्रन और हमारे जीवन पर नियंत्रन, शैतान आपके जीवन को नियंत्रित करना चाहता है। इसके विपरीत परमेश्वर चाहते हैं कि आप उस स्वतंत्रिता को जाने जो पवित्र आत्मा की अगवाई में चलने से मिलती है। शैतान इश्वर की बातें सुनना और उनके साथ एक संबंद को बनाने से गहरा आत्मिक संतोष, आनंद और उदेश्य प्राप्त होता है। इक ही पल में शैतान ने इश्व को जगत के सारे राज्य दिखाए। उसने उनसे कहा, मैं यह सब अधिकार और इनका वैभव तुझे दूँगा, यदि तू मुझे प्रणाम करे, तो यह सब तेरा हो जाएगा। अपने लिए चीजों को इखटा करने का प्रलोभन बहुत ही शक्तिशाली होता है। भौतिक सम्रद्धी इस जीवन में अधिकार और वैभव को लाती है। लेकिन खत्रा यह है कि यह आर्थिक सुरक्षा हमारा अभिप्राय बन जाता है और हम अपना भरोसा धन पर रखते हैं ना कि परमेश्वर पर। इश्व ने यह कहते हुए इस प्रलोभन का उत्तर दिया। यह लिखा है तु अपने प्रभू परमेश्वर को प्रणाम कर और केवल उसी की उपासना कर। केवल एक चीज है जो पूरी तरह से सुरक्षित है और वह है परमेश्वर के साथ आपका संबंध। इससे आपका प्रात्मिक अभिप्राय होना चाहिए। अपनी सेवकाई के दोरान चमतकार किये। किन्तु इन्हे करने में उन्होंने परमेश्वर की आज्यामानी और पवितरात्मा की अगवाई में चले। यह परमेश्वर की परिक्षा करने और उनसे मांगने की वह आपका समर्थन करें इससे थोड़ा अलग है। अपनी खु अपनी से इश्व ने शैतान और उसके प्रलोभन को भगा दिया। उन्होंने बार बार कहा यह लिखा है और फिर वचनों को दोहराया। जिसने शैतान के जूट और प्रलोभन को सीधा उत्तर दिया। शैतान उन्हें छोड़कर चला गया। लेकिन वह थोड़ी देर के ल परमेश्वर मैं आपकी पवित्रात्मा की अगुआई में चलना चाहता हूँ। मेरी सहायता कीजिये कि मैं आपके नस्दीक रह सकूँ ताकि आपके वचनों को जानू और प्रलोभनों को दूर करूँ। पुराना नियम गिंती 11 का 4 से 13 के 25 तक तुलना करने का प्रलोभन ठीक जैसे जंगल में इश्यू की परिक्षा हुई वैसे ही परमेश्वर के लोगों की परिक्षा हुई जब वे जंगल में थे। इस लेखांश में उधारन हमारे लिए चेतावनी के रूप में लिखे किया था लेकिन वे दूसरे भोजन की लालसा कर रहे थे गिंती 11 का 4 परमेश्वर के चमतकारी प्रावधान के लिए उन्हें धनिवा देने के बजाए उन्होंने कहा काश हमारे पास खाने के लिए मास होता वे लगाता रो रहे थे और शिकायत कर रहे थे मिसर में उनके कुछ न कुछ होता है फिर भी यदि हमारे पास देखने के लिए आखे हो तो हम नियमित रूप से परमेश्वर की भलाई दया शमा प्रेम और अनुग्रह से घिरे हुए हैं इर्श्या मरियम और हारून के साथ इस इर्श्या के एक उदाहरन को देखते हैं वे पूछते हैं क्या यहवा ने केवल मूसा ही के साथ बातें की है क्या उसने हम से भी बातें नहीं की 12 का 2 जब योह श्यू कैंप में दूसरों के द्वारा भवविश्वानी किये जाने से धुकी था तब मूसा ने जवाब दिया क्या तु मेरे कारण जलता है यहां पर विशयात्मिक लोगों का एक समू था, हारून, मरियम और यहोशु, फिर इसराइल के गोत्र के 12 लीडर थे, 13 का 4 से 15, तब 70 लीडर और अधिकारी, 11 का 16, यह इशु के 3 नसदी की समू, 12 प्रेरीत और तब 72 दूसरे लोगों के समानांतर था, लुका 10, जब पवित्रात्मा मुसा के 70 लोगो को मना कर दीजिए, जब आप देखते हैं कि परमेश्वर एक शक्तिशाली तरीके से दूसरे का इस्तेमाल कर रहे हैं, मुसा ने पहचाना कि उसे सहायता की अवशकता थी, उसने उत्तर दिया, मैं चाहता हूं कि परमेश्वर के सभी लोग पविश्वकता हों और परमेश् लेकर उनमें समवाऊंगा और वे इन लोगों का भार तेरे संग उठाए रहेंगे और तुझे उसको अकेले उठाना ना पड़ेगा, नमबर तीन, घमंड, इर्श्या आती है दूसरों के साथ अपनी तुलना करने से और यह सोचने से कि यह थोड़े कम अच्छे हैं, घमं परमेश्वर और मनिश्यों के बीच में घमंड सबसे बड़ा अवरोध है, परमेश्वर दीन व्यक्ति से प्रेम करते हैं, जैसा कि C.S. Lewis ने कहा है, सच्ची दीनता अपने बारे में कम सोचना नहीं है, बलकि अपने आपको कम मानना है, अब मुसा एक बहुत ही दीन व्यक प्रत्वी पर सबसे दीन व्यक्ति, बारा का तीन, शायद इसलिए परमेश्वर ने शक्तिशाली तरीके से मुसा का इस्तेमाल किया, मुसा दीन, वफादार, करुणामई और शमा करने वाले थे, परमेश्वर के साथ अत्यधिक नजदी की संबन से यह विक्सित हुआ था, जिसके कारण परमेश्वर ने आत्मी ये रूप से उससे बातें की, उसके साथ आमने सामने बात की, परमेश्वर मेरी सहायता कीजिए कि असंतुष्टी, जलन और घमंड के प्रलोभन को रोक दूँ, मेरी सहायता कीजिए कि भरोसे योग्ये वफादार और दीन व्यक्ति गिनती 11, 4-6 इश्व ने उसे उत्तर दिया, लिका है कि तू प्रबु अपने परमेश्वर को प्रणाम कर और केवल उसी की उपास ना कर, लुका 4-8